Welcome back to my YouTube channel guys. आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है बाकी वीडियो से, जैसे कि आज की वीडियो थोड़ी सी reality बेस्ड वीडियो है, जैसे कि काफ़ी बच्चों को ये वाली वीडियो हर्ट भी कर सकती है, कुछ टीचर्स को भी और कुछ यूट्यूबर्स को भी। तो प्लीज़ वीडियो एंड तक देखिएगा, फिर अपना सजेशन कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिए दीजिएगा। मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है because मैं काफ़ी डिफरेंट वीडियो बना रही हूँ तो कुछ लोगों को हर्ट कर सकती है। जैसे कि रजे मैंने जो चीज़ ऑब्ज़र्व की है काफ़ी टाइम से, जैसे कि अब ielts को ऐसा एज अ बिज़नेस के तौर पर लिया जाता है और स्टूडेंट्स को एज अ क्लाइंट के तौर पर। जैसे कि रजे अब ये ielts पढ़ाना कोई टीचिंग नहीं रहा, जैसे कि कुछ लोगों के लिए वो उसको ऐसा बिज़नेस के तौर पर लेते हैं। जैसे कि रजे मैंने जो खुद मैंने चीज़ देख रही हूँ काफ़ी टाइम से, और मेरे को इस चीज़ का बहुत ज़्यादा बुरा लगता है जब स्टूडेंट्स को एज अ क्लाइंट के तौर पर लिया जाता है और जिसकी वजह से स्टूडेंट्स के डिज़ायर बैंड स्कोर्स नहीं आ पाते। जैसे कि रजे सबसे पहले जो चीज़ मैंने नोट नोट की है, जैसे कि कोई भी स्टूडेंट जब एलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में होता है तब टीचर से डील करते हैं पेरेंट्स, तो पेरेंट्स की पूरी इन्वॉल्वमेंट होती है, तब स्टूडेंट को सिर्फ स्टडी करना होता है और स्टूडेंट का प्रोग्रेस पेरेंट्स देखते हैं कि उसकी कितनी इंप्रूवमेंट हो रही है, कितनी इंप्रूवमेंट नहीं हो रही। जब अब बात आती है ielts की, तो ielts में क्या होता है कि जैसे कि जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स होते हैं, जैसे कि मैं यहाँ किसी का नेम नहीं लूँगी और ना ही किसी को टारगेट कर रही हूँ, तो मैं ये चीज़ पहले क्लियर करना चाहती हूँ। जैसे कि जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स होते हैं उसमें जो स्टाफ रखा जाता है, जो एक्चुअल टीचर्स होते हैं वो तो हमें मिल नहीं पाते, जो स्टाफ होता है वो स्टाफ से ही बात कराई जाती है पेरेंट्स की। जैसे कि उसमें वो बताते हैं कि हमारा इन्वायरमेंट, वर्किंग इन्वायरमेंट बहुत अच्छा है, जहाँ जैसे कि आपको 9 band material दिया जाएगा। जैसे कि रजत मैं खुद ये चीज़, जैसे कि ये चीज़ मैं खुद आपको बताना चाहूँगी, जो 9 band material होता है, जैसे कि रीडिंग जो आती है वो मोस्टली 2 से 3 वेबसाइट होती हैं जहाँ से मोस्टली रीडिंग आती है, बट मोस्टली रजे हमेशा नहीं। और जैसे कि राइटिंग का मटेरियल और जो राइटिंग और रीडिंग का मटेरियल, बाकी सारा मटेरियल होता है रजे आप ईज़िली डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि आजकल हर बच्चे को नॉलेज है, जो मटेरियल है वो 9 band material हम ईज़िली गूगल से या मतलब टेलीग्राम चैनल्स होते हैं वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं, मेरा खुद का टेलीग्राम चैनल है जहाँ मैं लेटेस्ट अपडेट देती रहती हूँ और साथ ही साथ कैम्ब्रिज का फ्री मटेरियल भी वहाँ अपलोड करती रहती हूँ। So I wanted to clear this thing that जो सिलेबस हम एक मंथ में क्लियर करवा सकते हैं बच्चे को, वो सिलेबस वो 3 मंथ्स में ट्राई करते हैं। जैसे कि 3 मंथ्स उस सिलेबस को खींचते हैं। जैसे कि फर्स्ट होता है बिगिनर बैच, फिर इंटरमीडिएट बैच, फिर जब बच्चों का एग्ज़ाम नियर आ जाता है तब उनको थर्ड बैच में शिफ्ट किया जाता है। इससे क्या होता है कि जैसे कि वो बच्चों से जो फ़ीस होती है वो उनकी फ़ीस भी काफ़ी हाई होती है, जैसे कि 25,000। जैसे कि वो इंस्टीट्यूट्स का ये टारगेट होता है, जैसे कि वो बोलते हैं अगर आप आज फ़ीस जमा कराएंगे तो 22,000 फ़ीस पे करनी पड़ेगी सिर्फ आज आपको, अगर आप कल करवाएंगे तो 25,000 फ़ीस पे करनी पड़ेगी।
इससे वो ऑल टुगेदर वो क्या करते हैं कि वो बच्चों को अट्रैक्ट करते हैं। सबसे पहले उनका मेन टारगेट होता है पेरेंट्स को अट्रैक्ट करना। पेरेंट्स को अट्रैक्ट करते हैं जैसे कि जैसे कि वो बच्चों को कैसे अट्रैक्ट करते हैं, जैसे कि एक अच्छी फीमेल टीचर्स जो गुड लुकिंग होती हैं वो हायर कर कर बच्चों को अट्रैक्ट किया जाता है कि देखो मतलब ब्यूटीफुल टीचर्स हायर की जाती हैं। जैसे कि यहाँ बहुत अच्छा वर्किंग इन्वायरमेंट है, जैसे कि आपको 9 band material दिया जाता है, ऊपर से जो टीचर होते हैं वो थोड़े से बहुत ज़्यादा पार्शलिटी वाले होते हैं। जैसे कि एक बॉय गया है फीमेल टीचर के पास स्पीकिंग देने, तो उसको स्पीकिंग में 6 दिए जाएंगे as compare to the girl, उसको 5.5 बैंड दिए जाएंगे। और जो लड़के लड़के के साथ स्पीकिंग होगी that will be मतलब कि लड़का उतना कुछ खास ना भी सुनाए तो तो भी उसके 6 आएंगे, और जब लड़की देगी तो 5.5 बैंड। जो मैंने डिफरेंस देखा है when it comes to institute, जब इंस्टीट्यूट में कोई फीमेल टीचर स्पीकिंग लेती है एक लड़के की और लड़की में ये डिफरेंस देखा है। साथ ही साथ ये चीज़ मैं कहना चाहूँगी, अगर आप ये वाली वीडियो ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करेंगे तो ज़्यादा लोगों को जो इंस्टीट्यूट का देखने का नज़रिया है वो भी चेंज होगा और पेरेंट्स को भी पता चलेगा कि इंस्टीट्यूट्स में क्या होता है, रियल reality क्या होती है, इंस्टीट्यूट्स में बच्चे कितना पढ़ते हैं और कितना बच्चों को सिखाया जाता है इंस्टीट्यूट्स में। जैसे कि काफ़ी इंस्टीट्यूट्स में ये भी चीज़ देखी जाती है कि बच्चों की, जैसे कि बच्चे 3 मंथ्स लगे रहते, 3 मंथ्स के बाद भी प्रोग्रेस नहीं हो पाता, क्योंकि वहाँ जो इतने ज़्यादा बच्चे होते हैं जिसकी वजह से बच्चे इम्प्रूवमेंट नहीं कर पाते। जैसे कि हर बच्चे का बेस जो होता है वो डिफरेंट होता है, किसी का बेसिक नहीं क्लियर होता है, किसी का बेसिक अच्छा होता है। जिसका बेसिक अच्छा होता है वो जल्दी क्लियर कर जाता है और जिसका बेसिक अच्छा नहीं होता वो 3 मंथ्स में भी कवर नहीं कर पाता। तो इस वजह से वो क्या करते हैं, पेरेंट्स को बस अच्छी बातों से उलझा लेते हैं और फ़ीस जमा करवा लेते हैं। जब रिज़ल्ट नहीं आ पाता सो दे मेन टारगेट कि आपके बच्चे बच्चे में कोई कमी थी। सो मेरे को लगता है कि ये वाली सी चीज़ें हैं जो अपने माइंड में रखनी चाहिए जब भी आप किसी इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले रहे हैं अपनी ielts के लिए। और साथ ही साथ जो चीज़ ये भी है कि बच्चों को एज अ बिज़नेस के तौर पर टारगेट नहीं करना चाहिए। और साथ के साथ मैं ये भी चीज़ कहना चाहूँगी कि बच्चों को भी अपना एम क्लियर होना चाहिए कि उनको जल्दी से जल्दी अपनी ielts क्लियर करनी है। और साथ के साथ मैं ये भी चीज़ कहना चाहूँगी, आप ये वाली वीडियो अपने पेरेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। I hope आपको ये वाली वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ और स्टूडेंट्स के साथ और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। And do subscribe to my YouTube channel guys, and thank you for watching.